श्री राधे राधे। भक्तों, संसार के सामान्य मनुष्य शरीर त्यागते हैं तो अधिकतर शोक का विषय होता है वो, किंतु जो सिद्ध पुरुष होते हैं, सिद्ध योगी या उच्च कोटि के महान भगवत भक्त होते हैं, वो मरते नहीं महाराज। वो भगवान के धाम बहुत खुश हो करके आमोद भरे हुए जाते हैं और जाने की पहले ही उनको जाने की खुशी रहती है। जैसे आपको कहीं ऐसी जगह जाना हो जहां जहां आपका सबसे ज्यादा प्यारा कोई रहता हो, तो आप बहुत दिनों से तैयारी करते हो कि मुझे आज उनसे मिलने जाना है जो हमारे सबसे ज्यादा प्रिय हैं। तो क्या आपको दुख होगा? नहीं, आप तो पहले से उत्सुक हो गए कि कब वो टाइम आवे, कब मैं जाके मिलूं। तो इसीलिए कबीरदास जी ने कहा था, जा मरने से जग डरे मोरे मन आनंद, कब मरी हूं कब पाई हूं पूरन परमानंद। मेरे मन आनंद, उनके मन से पहले पहले आनंद भर गया कि प्रभु के पास कब मैं पहुंच जाऊं। अच्छा, ऐसे लोग जो चले जाते हैं तब भी अपनी उपस्थिति भक्तों को यहाँ दिखला दिया करते हैं, ऐसी शक्ति होती है। जाने के बाद भी भक्तों को, शिष्यों को उनकी उपस्थिति जरूरत पर प्राप्त हो जाया करती है। वो हमें सिखाते हैं कि हमें किस तरह से अपने प्रियतम के पास जाना है। इसीलिए तो उत्सव मनाया जाता है, निर्वाण का उत्सव। ये शोक का विषय नहीं होता। एक सिद्ध पुरुष जो ये शिक्षा हमको देते हैं किस तरह हमको जाना हो प्रभु के पास, तो ये इसलिए आवश्यक है सुनना कि एक दिन अपने को भी तो जाना है। तो जब अपने को भी जाना है तो वो जैसे बतला रहे हैं उस बात को हमें समझना चाहिए कि हमें कैसे जाना होगा। तो सरस माधुरी शरण जी इसी कोटि के उच्च महान पुरुष थे, योगी और महान भगवत भक्त, राधा रानी और कृष्ण कन्हैया के कृपा पात्र। राधा रानी ने स्वयं उनको आश्वासन दिया था कि मेरी सेवा में तुम्हें आना है। तो वे, मैंने कल बतलाया था कि सात वर्ष पहले ही तिथि तारीख सब बता दिया कि हमको प्रीतम के पास उस सात वर्ष के बाद जाना है। और जब एक वर्ष रह गया तब तो महाराज गा गा के सबको सुनाते थे, गा गा के सुनाते थे खुश होकर कि मुझे अब एक साल बाद जाना है, इतने महीने बाद जाना, इतने दिन बाद जाना, और खूब हंसते थे, खूब उत्सव मनाते थे।
राधा रानी को याद दिलाते थे। कुंवर किशोरी काना, भूल मुझको मत जाना, जुगल बिहारी प्रीतम प्यारी मेरी प्रीति निभाना, लख कुचाल कलयुग की लालन मुझे नहीं बिसराना, सुनो तुम कृपा निधाना। हंस हंस करके याद दिला रहे हैं। पंछी प्राण तजे जब तन को नैनो माही समाना, सरस माधुरी मेरी सूरत को निज छवि में अटकाना, अंत कहीं नहीं भटकाना। महाराज धीरे धीरे वो टाइम आ गया संवत उन्नीस सौ तिरासी का, मार्गशीर्ष शुक्ल चतुर्दशी का। और उस दिन महाराज प्रातः उन्होंने, अब देखो कैसी तैयारी होती इन महापुरुषों की, प्रातः उन्होंने गायों को सेवा किया और सुखदेव मुनि और चरणदास जी का ध्यान किया, आचार्य का और अपने गुरुदेव का, और उनकी कृपा का पूरा भरोसा किया और कहा, भरोसो श्री शुक मुनि को भारी, जिनको नाम सकल सुख की निधि, सब विधि मंगल कारी। चरण चारु नख चंद्र चंद्रिका, भावक ही तुम हरि। दरसे सहज सलोने दंपति, राधा सरस बिहारी। अतुलित दया करत निज जन पर, भाव भक्ति दातारी। सरस माधुरी केली कुंज की, कृपा करो बलिहारी। भाव विभोर प्रेम विभोर होकर के गा रहे हैं। आसरो श्याम चरण दास चरणन को। चरणदास जी महाराज का श्याम चरण दास पूरा नाम था। तो बड़े भाव से गा के कह रहे हैं, मुझे तो मेरे गुरुदेव के गुरुदेव चरणदास जी महाराज के चरण का भूर पूरा भरोसा है। और उपाय नहीं को देखत या भव सिंधु तरन को। उनका यह कहना है कि गुरुदेव का चरण जो है वह भव सिंधु को तरने के लिए सबसे सुदृढ़ उपाय है। दृढ़ विश्वास आशय नहीं कि जाचक नहीं नरन को। टारी टेक टरे नहीं कबहू, भय नहीं जन्म मरण को। जग में दासन दास कहाए, नहीं अभिमान वरन को। सरस माधुरी संशय नहीं, है बल मोहि शरण को। करे मुझे तो संशय है ही नहीं मेरे प्रभु के चरणों की प्राप्ति में।
मुझे पूरा विश्वास है। और उस दिन वे दिन में चुपचाप थोड़ी देर लेटे रहे। अब सावधानी की बात देखिए, ये सबके सम्मुख ये पवित्र दिवस आना है। ये पवित्र दिवस है भक्तों को, क्योंकि भगवान के पास जाने का दिन है, इसलिए कोई शोक और दुख की बात नहीं। तो वो कुछ देर लेटे रहे, फिर सबसे मना कर दिया कि कोई उनसे बात नहीं करे। तो बातचीत लोग संसार की करते हैं, तो एकाग्रता में, आनंद में बाधा पड़ती है। और संध्या सात बजे बाईं करवट से लेटे थे। प्रेमी जन कुछ देर से पास बैठे थे। उनकी इच्छा हुई उनके दर्शन करने की। उसी समय करवट बदली और बैठ गए। सबने चरणों में सिर रखा। उन्होंने सबके सिर पर हाथ रखकर आशीर्वाद दिया और ये कहकर कि उनका स्वास्थ्य ठीक है, तुम लोग घर जाओ। बोले कि मेरा स्वास्थ्य तो बिल्कुल ठीक है, तुम लोग घर जाओ आराम से। सब चले गए। केवल उनका एक शिष्य रह गए रूप नारायण जी। और उसी समय रूप माधुरी जी और कुछ अन्य प्रेमी आ गए। उन्हें देख लिया और देखकर बोले, जय श्री सुखदेव जी, अब हम जाएंगे, हमें नीचे ले चलो। महाराज जो उनके निजी सेवक थे, उनके आने पर बोले, जय श्री सुखदेव जी। बड़े खुश होकर जोर से बोले, अब हमको जाना है अपने प्रभु के पास, हमें नीचे ले चलो। तत्काल नीचे महाराज जमुना रजू बिछाकर उसी जगह पर तैयारी की गई और उनको लिटाया गया। लेटते ही सबकी ओर देखकर उन्होंने कहा, जय श्री सुखदेव, जय श्री चरणदास जी महाराज की। और महाराज जय जयकार बोलने के साथ साथ वो भगवत धाम को प्रस्थान कर गए। बताओ कैसी अद्भुत इन महापुरुषों की शक्ति होती है। और उस दिन रामानुज संप्रदाय के वृंदावन के हरदेव मंदिर के महंत श्री रामानुज दास जी जयपुर में थे। तो उन्होंने रात्रि में आकाश में एक दिव्य प्रकाश देखा। वो भी बहुत महान पुरुष थे, इसलिए उन्होंने देखा, सबको थोड़े दिखलाई पड़ता। तो उन्हें लगा कि किसी महापुरुष का भगवत धाम गमन हुआ। तो प्रातः उठकर उन्हें पता चला कि सरस माधुरी शरण जी भगवत धाम पधार गए। उन्होंने ही वैदिक रीत से उनका सब कार्य कराया, संस्कार आदि का। और उसी दिन जुगल माधुरी शरण जी को आगरा में उनके दर्शन हुए। अब आप देखिए शोक की बात कहाँ है। सरस माधुरी शरण जी भगवत धाम गए और जुगल माधुरी शरण जी को आगरा में अब उनका दर्शन हो रहा जाने के बाद। और उन्होंने उनसे कहा अब देखिए, जुगल माधुरी शरण जी की श्रद्धा उनके प्रति थी तो सरस माधुरी शरण जी आगरा में उनको दर्शन दे रहे हैं और कह रहे मैं वृंदावन जा रहा हूँ। वृंदावन का तात्पर्य उनका भगवत धाम से था भक्तों। और जुगल मनोहर शरण जी को उस दिन अपने घर में, पूजा घर में दर्शन हुए। एक भक्त को आगरा में, एक भक्त को अपने घर पूजा घर में दर्शन हुआ। और उनसे बोले, सरस माधुरी शरण जी, तुम जो स्थिति चाहते वो दो वर्ष में हो जाएगी। आशीर्वाद भी दे दिया महाराज। इसी प्रकार उत्तम चंद्र जी और कई शिष्यों को उनके धाम गमन के पश्चात उनके दर्शन हुए। भगवत धाम चले गए और बाद में इन भक्तों को दर्शन दिया। तो शोक का विषय कहाँ रहा भक्तों? वो तो जाने के बाद भी यहाँ प्रेमियों को दर्शन दे रहे थे। श्री सरस माधुरी जी का रसोपासना में विशेष रूप से मधुर रसोपासना में बड़ा ही अद्भुत भाव था, बड़ी अद्भुत गहरी पैठ थी महाराज। और उन्होंने अपनी वाणी साहित्य में जो अवदान प्रदान किया, उसका मूल्यांकन करना कठिन है। सरस सागर, श्री सरस सागर नामक उनका जो ग्रंथ है, उसमें विशाल वाणी का संग्रह उनका, और जिसका महत्व किसी भी वाणी ग्रंथ से कम नहीं है। उनकी अप्रकाशित वाणियां भी उतनी ही हैं जितनी प्रकाशित। उनका प्रकाशन वांछनीय है, भक्त लोग करेंगे प्रकाशन। बहुमूल्य वाणियों की स्वयं तो रचना की ही थी, प्राचीन वाणी ग्रंथों का उद्धार भी महत्वपूर्ण कार्य किया। और इस कार्य में उनकी कितनी लगन थी इसका पता चलता उनके परिश्रम से, जो उन्होंने वंशी अली जी की और किशोरी अली जी की वाणियों का संग्रह करने में किया, वो परिश्रम बहुत अद्भुत था। उनकी वाणियां जयपुर में लाडली जी के मंदिर में सुरक्षित थी। पुजारी उन्हें मंदिर से बाहर नहीं लाने देते थे। मंदिर के भीतर ठाकुर के शयन करने के बाद ही दिखाने को तैयार थे। सरस माधुरी शरण जी ने कई रात शयन आरती के पश्चात मंदिर में प्रवेश किया और महाराज पुजारी ने बाहर से ताला बंद कर दिया जिससे और कोई न जाए। सरस माधुरी शरण जी ने कई रातें जाग कर दिए के सामने बैठ करके वाणियों की नकल की। सरस कुंज के संग्रहालय में उनके द्वारा संग्रहित वाणियां आज भी सुरक्षित। वे वाणी ग्रंथों को उनका सृजन करने वाले महात्माओं को अपना ही रूप मानते थे और वैसा ही आदर करते थे उन महात्माओं का। उनकी रचनाओं में गुरु महिमा, धाम महिमा, नाम महिमा, विनय, विरह, श्रृंगार, लीला, अष्टयाम सेवा, और आचार्यों की बधाइयां, सिद्धांत के पद सब सम्मिलित है महाराज। और उनके सिद्धांत के संबंध में जो विशेष रूप से जानकार नहीं, उनको कुछ कभी भ्रांति हो जाती है कि अद्वैतवादी थे, निर्गुण ब्रह्म के उपासक थे। जो नहीं जानते हैं कि राधा कृष्ण के विशेष सरस प्रेमी थे, वो लोग ऐसा सोच लेते हैं, उनके पदों को जब नहीं समझ पाते। और ऐसे लोगों के लिए उन्होंने कड़े प्रहार करते बोल दिया, जिसको समझने में थोड़ा सा आपको अटपटा सा लगेगा। बोलते हैं, अहम ब्रह्म अहमक बकते हैं जिनके ही अंधेरा है, आशिक सादिक हुए जिन्होंने तू ही तू ही कहते रहा है। और मजा अजायब इश्क पंथ में मन मुर्शद ने फेरा है, सरस माधुरी कहे जवां से मैं तेरा तू मेरा है। अभी सरस सागर में लिखा हुआ, लेकिन आप लोग कृपा करके संन्यासी संत लोग घबराइएगा नहीं। ये वास्तव में उनका प्रहार अद्वैतवाद पर नहीं था, उन अद्वैतवादियों पर था जो भगवान के सगुण रूप को माइक अथवा मिथ्या बतलाते हैं और अपने को सत्य स्वरूप ब्रह्म मानते हैं, और भगवान राम और कृष्ण को कहते हैं कि ये तो माइक थे, मिथ्या थे, ये कोई भगवान थोड़े, और अपने को ब्रह्म सच्चा मानते हैं। तो उन लोगों के ऊपर ही प्रहार किया है। कृपा करके इस बात को समझने का प्रयास करिए। जैसे अब अखंडानंद जी महाराज थे, अब वो अद्वैतवादी थे लेकिन सच्चे कृष्ण भक्त थे। उड़िया बाबा अद्वैतवादी थे लेकिन सच्चे कृष्ण भक्त थे। और उस दृष्टि से कहा जाए तो हरि बाबा भी अद्वैतवादी थे लेकिन महान कृष्ण प्रेमी भक्त थे। उनके अद्वैतवाद पर प्रहार नहीं किया गया भक्तों, प्रहार किया गया उन अद्वैतवादियों पर जो भगवान के सगुण रूप को मानते ही नहीं, मिथ्या बताते हैं और अपने को ब्रह्म बताते हैं और भगवान को कहते हैं वो तो राजा के लड़के थे। ऐसे लोगों के अद्वैतवाद पर प्रहार किया उन्होंने। ये बात समझने की भक्तों, निर्गुण को नकारा नहीं उन्होंने, लेकिन जो सगुण को नहीं मानते, निर्गुण को कहते हैं कि हम मानते हैं, सगुण को मानते नहीं, उनको उन्होंने नकारा है। वो नकारा क्या है, उन पर, उनके सिद्धांत को उन्होंने कहा तुम्हारा भी सही नहीं सिद्धांत। बोलते हो कि तुम अद्वैतवादी हो लेकिन तुम सच्चे अद्वैतवादी नहीं हो, तुम भगवान को नहीं मानते, अपने को मानते हो। तो उन लोगों के लिए उन्होंने ऐसा कहा महाराज, अंतर काष्ठ अग्नि व्यापक है, दाह शक्ति बिन कछु न काम।
अब हर लकड़ी को घिसो तो आग निकलेगी, मतलब आग है उसके अंदर, लेकिन उससे रसोई नहीं बन पाएगी जब तक उसको जलाया नहीं जाएगा, प्रकट नहीं किया जाएगा आग को। प्रकट अग्नि बिन जड़ समझ सोई, यथा सर्वगत आत्म राम। सगुण ब्रह्म जाजुल्य अनलवत जारे पाप देह निज धाम, सरस माधुरी व्यापक परिहर भजो प्रीत युग श्यामा श्याम। तो आप इस बात को मत सोचिएगा कि ये अद्वैतवाद के विरोधी थे। ये विरोधी थे उन्हीं लोगों के जो भगवान के अवतार को नहीं मानते थे और कहते थे अहम ब्रह्म, अहम ब्रह्मास्मि, और भगवान के अवतार को न मान, उनका विरोध करते थे। निर्गुण का अर्थ श्री सरस माधुरी शरण जी ने नितांत गुण रहित नहीं माना, मायिक और प्राकृत गुणों से हीन माना है। निर्गुण मतलब ऐसा नहीं कि गुण विहीन, ये उसका अर्थ उन्होंने माना कि जो प्राकृत गुण है, जो माया के गुण है, उनसे हीन है निर्गुण। माया के मखलूत नहीं गुण यो निर्गुण कहलाया है, माया से आकार बना नहीं निराकार यूं गाया है। अमित अमायक गुण तन नूरी ऐसा प्रीतम पाया है, सरस माधुरी सनम सलोना मेरे मन में भाया है। तो ये माया के गुणों से हीन हैं, इसलिए निर्गुण कहे गए। उन्होंने जिस प्रकार का अद्वैत माना है वो निर्गुण, निरस, निश्चेष्ट, निस्तरंग नहीं, सगुण, सरस, सक्रिय और सदा तरंगायित है। उसे प्रेमाद्वैत या रसाद्वैत कहा जा सकता है। उन्होंने ऐसा वर्णन किया है। राधा श्याम श्याम सोई राधा, एक तत्व है द्वैत तन है तिनके, करत केलि रस सिंधु अगाधा, भेदा भेद नहीं कछु रंचक, जल तरंग ज्यों भिन्न अबाधा। सरस माधुरी गुरु बल देवी, यह अद्वैत सुमत आराधा। तो अद्वैतवाद का खंडन नहीं, उसका हम तो यही कहेंगे कि उसका समझने का, समझ का सुधार उन्होंने किया है। और भगवत प्राप्ति के लिए दो बातों पर विशेष रूप से बल दिया उन्होंने, पहला विश्वास और दूसरा शरणागति। विश्वास दृढ़ होना चाहिए, शंका के लिए हृदय में कोई स्थान नहीं होना चाहिए। शंका को उन्होंने पिशाचनी कहा भक्तों, शंका के रहते भजन संभव ही नहीं। कहते हैं शंका एक पिशाचिनी, अरु मल शंका जो होए, जब लग ये दोनों रहें भोजन भजन न होए।
मल की शंका रहेगी तो भजन, भोजन नहीं होगा। मल की शंका, दीर्घ शंका जो बोलते हैं, वो जब रहेगी तो भोजन कहाँ से करोगे? ऐसे ही भक्ति में भगवान के लिए, गुरु के लिए, मंत्र के लिए, प्रभु के कृपालु रूप के लिए मन में जो शंका है तुम्हारे, तो भजन नहीं हो पाएगा भक्तों। इसलिए मन से शंका निकालनी पड़ेगी। हरि विमुखन के संग ते भली शौच की ठौर, शंका सब मिट जात है, बाधा रहे न और। कहते हैं कि जो भगवत विमुख लोग हैं उनके संग से अच्छा तो तुम शौचालय में जाके बैठ जाओ, क्योंकि वहां तो कम से कम उनका संग नहीं होगा भगवत विमुखों का, तो भजन तो कर लोगे। उन्होंने अपने शौचालय के बाहर लिखा था, हरि विमुखन के संग ते भली शौच की ठौर, शंका सब मिट जात है, बाधा रहे न और। ऐसा लिखा है था अपने शौचालय के बाहर। और कहते थे, कृपा कृपा सब कोई कहे, कृपा पात्र नहीं कोई, कृपा पात्र सोई जानिए, आज्ञावर्ती होय। जो आज्ञा पालन करने में ननुनच नहीं करता, गुरु के ऊपर अविश्वास नहीं करता, श्रद्धा नहीं करता, वही कृपा पात्र हो पाता है। नहीं तो कहने के लिए, लिखने के लिए भले लिख दो कृपा पात्र। जो कराए सो कीजिए, जो भुगाए सो भोग, जहां राखे रहिए तहां यही दास को योग। कहते हैं जो सचमुच दास है अर्थात भगवान का भक्त है, तो उसको जो करने को करिए कह दीजिए वो करेगा। जो कुछ खाने को कह दीजिए खा लेगा, जहां रख दीजिए वहां रह जाएगा, यही उसका लक्षण होता है। ऐसे कितने कल्याणकारी उपदेश उन्होंने दिए। भगवत भक्ति में उच्च अवस्था पाने के लिए ये सब बात बताते थे। यह उपासना रसमयी रसिक न जीवन प्राण, निरसन को प्रापति नहीं जिनके उर अज्ञान, को उपासक ऐश्वर्य के शांत रसिक को जान, ज्ञान योग वैराग्य में रस को नहीं पिछान। अब भेद बताते हैं कि प्राप्ति कैसे हो। कहते हैं घनश्याम की कृपा से ही सब प्राप्त हो जाता, तुम विश्वास तो रखो।
कोटिक भक्ति करे घन श्याम की, श्री राधिका भक्ति जो न मन लावे। तोलो मिले नहीं धाम वासा सरस माधुरी भेद बतावे। यो कहते हैं कि तुमको श्री धाम में रहना है, तब तो राधा रानी की कृपा ज़रूरी है। बिना राधा रानी की कृपा के धाम वास नहीं प्राप्त होता। ऐसा उनका अनुभव था भक्तों, इसलिए ऐसा कहते थे वो। और सहचरी रूप था उनका, उसका उनको ज्ञान था, उसका अनुभव था। वो कहते हैं, मिले तब निश्चय निकुंज विलास, अपनो रूप सहचरी समझे सेवे दंपति सहित हुलास। सखी भाव श्री राधिका पद पंकज की आस, कृपा दृष्टि श्री गुरु अली मिले निकुंज निवास। आचार्य श्री गुरु में अचल होई विश्वास, सरस माधुरी कहत हैं पायो परिकर खास। विश्वास को सबसे प्रमुख बताया इन्होंने महाराज। नाम की साधना और श्वास का महत्व तो उसके साथ योग जोड़ करके इस पर भी बड़ा बल दिया था। राधे श्याम नाम नित रसना, रटे निरंतर श्वास उसास। छिन छिन छके ध्यान दंपति में, करे यही दृढ़ कर अभ्यास। कहते हैं इसी का अभ्यास करो, क्षण क्षण ध्यान में दंपति के अर्थात राधा कृष्ण के ध्यान में छके रहो और सांस से नाम जप होता रहे। रसिक सजाती संग करे नित, औरन की रखे नहीं आसु। जो आपकी साधना के अनुकूल चलने वाले साधक या सिद्ध हैं, उन्हीं का संग करो, इनके विरोधियों का नहीं करो, नहीं तो भटक जाओगे। बिना प्रसाद वस्तु नहीं लेवे, राखे सदा अनन्य उपास। सरस माधुरी हो रहे नित, हरि के दासन को निज दास। कहते हैं बिना प्रसाद, बिना भगवत प्रसाद के कोई वस्तु ग्रहण नहीं करनी चाहिए और भगवान के दासों का दास बन करके रहना चाहिए। ये इनके कुछ मैं उपदेश आपको सुना रहा था। ऐसे महान राधा रानी की कृपा पात्र ये सहचरी संत परम रसिक संत सरस माधुरी जी, जो नित्य प्रिया प्रीतम की सेवा में विराजमान हैं और भक्तों को आज भी दर्शन देते हैं। मैंने कई भक्तों का नाम बताया जिनको दर्शन दिया, उनके चरणों में बारंबार प्रणाम, बारंबार प्रणाम। श्री राधे राधे, जय श्री राधे राधे।